आपने Lora को अपना नैरेटर, सूत्रधार क्यों चुना?
एक जीव है जिसको मैं इतनी भली भांति जानता हूँ, उसके चेहरे के हाव भाव को, उसके सोचने समझने के तरीके को, तो क्यों ना मैं पर काया प्रवेश करके उसकी तरफ से सोचने की कोशिश करूँ।
तो ये प्रेम कैसा है? इस प्रेम का आधार क्या है? इस प्रेम का आधार प्रेम है या शौक है?
ये ऐसा प्रेम है जी, जी जिसको आप शुद्ध शब्दों में, शुद्ध मानव मा, मानुषिक सब शब्दों में परिभाषित नहीं कर सकते। मैं अपने कुत्ते के साथ कैसे बातचीत करता हूँ ये आपको शायद शायद न समझ में आवे, लेकिन अगर आप उसको गहराई से और ज़्यादा समय दे देकर उसको ऑब्ज़र्व करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कैसे कुत्ता मेरी बात समझता है और मैं कुत्ते की बात समझता हूँ।
एक प्रसंग है जॉर्ज पंचम के रमनपुर स्टेट आने का, ज़रा उसके बारे में हमें बताएँ।
थोड़ी जगह है जहाँ हाँ जहाँ टाइगर रिजर्व है, वहाँ पे कैंप लगा।
टाइगर रिजर्व जहाँ है,
120 बाघ मारे गए थे। 120 tigers were killed in the royal hunt at that point of time.
दादी की शादी में जो एक उथल-पुथल की संभावना बनती है, ज़रा उसके बारे में हमें बताएँ, बड़ा रोचक प्रसंग है वो।
लोग शादी का प्रस्ताव लेकर के आते थे, उनको थोड़ा अगल बगल ले जा कर के, अरे ये जानते हैं लड़का काना है या कुछ ये है, उस तरीके की चीज़ें होती थी। तो ऐसा ही कुछ दादी की शादी में भी हुआ कि जब बारात पहुंच गई तो वो तो मैंने उसमें वर्णन किया है, काफ़ी विस्तार से वर्णन किया है। <laughs> ये चल गया कि ना ना वो जो लड़की देख करके गए थे लोग, वो लड़की नहीं है, ये तो कोई लूली लंगड़ी किसी को बिठा दिया है इन लोगों ने।
वो दूसरी है। Hello and welcome to Likhawat. I am Gautam Choubey, your host, and this is a show about the books of Bharat. इस हफ्ते हम बात करेंगे एक ऐसी किताब पे जिसमें उत्तर Bihar का सामाजिक यथार्थ खूबसूरती से सामने आता है। किताब है Madhopur ka Ghar.
अब तो तीपू के साथ रहते हुए तीन वर्ष से अधिक हो गए। इस बीच Madhopur कभी नहीं जा पाना हुआ। Madhopur के वे सभी लड़के जिनकी मैं अति प्रिय चाची थी, उनमें से कोई न कोई बीच बीच में फ़ोन करता रहता है। उसी में से एक ने दो वर्ष पहले खबर दी थी कि एक जाड़े की रात ग्रिल के पार वाले बरामदे पर Lora लुढ़क गई थी। सुबह में उसको देखने को पुकार आया था,
Madhopur ka Ghar, यह उपन्यास लगभग सौ साल यानी तीन पीढ़ियों की कहानी कहता है, जिसके मध्य में उत्तर Bihar का सामाजिक यथार्थ है।
कल्पना कर सकती थी कि कैसे ग्रिल से बाहर निकाल। सुबह में उसको देखने जब पुकार आया था तब उसने उसे वहाँ मरा हुआ पाया। उसके मुंह से खून गिरा हुआ था। मैं तो सिर्फ कल्पना कर सकती थी कि कैसे उसने ग्रिल से बाहर निकाल निकलने के लिए हाथ पैर मारा होगा और अंत में बेजान होकर गिर पड़ी होगी।
उपन्यास की कहानी एक कुत्ते की जुबानी सुनाई जा रही है जो इस उथल-पुथल का मूक गवाह बना रहा है और जो इससे सबसे अधिक पीड़ित है।
Lora के पापा यानी मेरे पति शर्मा जी की अवस्था तो गिनती ही नहीं, दवा दारू से सुधार नहीं होता।
यह उपन्यास उस जीवन और सच्चाई की तलाश में है जिसे शायद उपन्यास या कहानी के सांचे में नहीं ढाला जा सकता है।
जन जब देसवा के ओर बलम
बलम हो जानी जा विदेशवा के ओर, बलम हो जानी जा विदेशवा के ओर।
Madhopur का घर अनेक घरों की बेघरी का उपन्यास भी है। इसमें विस्थापन की पीड़ा है, पलायन का दर्द है। एक अनूठी कथा शैली में लिखा यह उपन्यास पीढ़ी पीढ़ी बिखरते परिवार की कहानी है।
टीपू जब घर में नहीं होता है तब अकेले बैठे बैठे सोचती रहती हूँ। कभी ध्यान अपने नैहर के घर रमनपुर पर जाता है, वहाँ भी कब का ताला लग गया था। फिर ध्यान अपने ससुर यानी डॉक्टर साहब के एक समय के निवास स्थल बिशुनपुर पर सारे ख्याल टिक जाते हैं और अंत में सोचने लगती हूँ कि Madhopur का घर कितना उदास दिखता होगा।
होई जई है सुन मोर घरवा अंगनवा,
ओ होई जई है सुन मोर घरवा अंगनवा,
तोहरे दरस बिनु कलपी परानवा,
तोहरे दरा सबीन काला पी परानवा।
सिसकत होई हनी।
1961 में जन्मे Tripurari Sharan की शिक्षा दिल्ली के सेंट स्टीफेंस कॉलेज और जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में संपन्न हुई। छात्र जीवन के दौरान कविताएँ लिखी, दिनमान के लिए फिल्म समीक्षाएँ लिखी। अपने लंबे प्रशासनिक जीवन में आप राज्य व केंद्र सरकार के कई महत्वपूर्ण प्रशासनिक पदों पर रहे। भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान पुणे के निदेशक और doordarshan के महानिदेशक रहे। इन दिनों आप Bihar के मुख्य सूचना आयुक्त हैं। और इस किताब पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं इसके लेखक Tripurari Sharan ji. Tripurari ji, welcome to the show. किताब में जो नैरेटर है वो एक पालतू पशु है Lora. अ, ऐसे जो एक्सपेरिमेंट्स हैं इंग्लिश और यूरोपियन नॉवेल्स में अक्सर देखने को मिलते हैं। Call of the Wild, the lives and the opinions of house cat Hastings, ऐसे कई उदाहरण मिलते हैं। भारत में पंचतंत्र में शायद ऐसे उदाहरण हैं, लेकिन हिंदी उपन्यास की दृष्टि से शायद ये अनूठा प्रयोग है। तो आपने Lora को अपना नैरेटर, सूत्रधार क्यों चुना?
एक तटस्थता जो कि वैसे थर्ड पर्सन नैरेटिव में भी आप कर सकते हैं, लेकिन उसमें वो जीवंतता नहीं आती है। तो मैंने देखा कि ये एक जीव है जिसको मैं इतनी भली भांति जानता हूँ, उसके उसके चेहरे के हाव भाव को, उसके सोचने समझने के तरीके को, तो क्यों न मैं परकाया प्रवेश करके उसकी तरफ से सोचने की कोशिश करूँ कि उसकी क्या प्रतिक्रिया संभव हो सकती है किसी संदर्भ विशेष में या किसी परिस्थिति विशेष में। तो आपने वैसे तो सही बताया, मेरा inspiration call of the wild से था।
राइट।
ये एक किताब थी जिसको मैंने अपने कॉलेज के ज़माने में पढ़ी थी, लेकिन Call of the Wild only to the extent that Buck the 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 Labrador is uh, is the um, he is not the narrator, he is the principal character.
जी।
So <clears throat> the inspiration did come from there. लेकिन ये बात ज़रूर है कि इसमें बहुत सारा हमने अपनी ओर से प्रयोग किया और प्रयोग ये सफल है या नहीं है ये तो पाठक बताएंगे, लेकिन एक कारण वो तटस्थता बहुत महत्वपूर्ण कारण था। परकाया प्रवेश करने के बाद भी एक तटस्थता का जो अंग है उसको आप उस, उस, उसकी तिलांजलि नहीं दे सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये जो हमने बताया, आगे भी शायद चर्चा में इसको मैं रख सकता हूँ, लेकिन आ, लोग इसको आ, समझते हैं कि Lora जो है वो नैरेटर है और एक जीव है, कुत्ता है, लेकिन मैं ये बताना चाहूँगा एक प्राकथन के रूप में कि Madhopur ka Ghar उपन्यास को बहुत लोगों ने बहुत तरीके से देखा है, समझा है, लेकिन मैं ये कहूँगा कि इसको आप एक लव स्टोरी की तरह भी देखिए। Not a love story typically as you imagine a love story to be, a love story between a human being and uh, uh, an animal.
Right.
तो वो वो भी इसका एक अलग परिप्रेक्ष्य है, एक अलग संदर्भ है और देखने का अलग तरीका है।
Right. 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 Right.
तो
Well, when we think of the love stories between humans and animals, दो तीन टेम्पलेट्स हमारे दिमाग में आते हैं। एक तो है वो प्रेम का टेम्पलेट जो शायद महादेवी वर्मा के संस्मरणों में दिखता है, उनकी गाय है, कछुआ है। और दूसरा है एक शौक का टेम्पलेट कि नवाब है, अभिजात वर्ग से हैं, शौक है, जैसा बिमल मित्र के साहेब बीवी गुलाम में दिखता है, कबूतरबाजी का शौक।
हम्म,
या एक कहानी कहीं मैंने पढ़ी थी कलकत्ता के किसी नवाब के बारे में, किसी धनाढ्य ज़मींदार ने, उन्होंने बिल्ली की शादी अपनी बड़ी शान शौकत से करवाई थी। तो ये प्रेम कैसा है, इस प्रेम का आधार क्या है? इस प्रेम का आधार प्रेम है या शौक है?
ये ऐसा प्रेम है जी, जी जिसको आप शुद्ध शब्दों में, शुद्ध मानव मा, मानुषिक शब्दों में परिभाषित नहीं कर सकते।
मैं अपने कुत्ते के साथ कैसे बातचीत करता हूँ ये आपको शायद शायद न समझ में आवे, लेकिन अगर आप उसको गहराई से और ज़्यादा समय दे देकर उसको ऑब्ज़र्व करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कैसे कुत्ता मेरी बात समझता है और मैं कुत्ते की बात समझता हूँ। तो ये तो शुद्ध प्रेम के धरातल की बात है और इसमें कहीं शौक वॉक नहीं है। हाँ ठीक है, जीव जब आदमी पालता है तो जीव पालने की जो पूरी इच्छा होती है वो उस उसका सूत्रपात कहाँ से होता है वो एक अलग चर्चा का विषय है। लेकिन उसको शौक की संज्ञा, उसको शौक के श्रेणी में रखना वो थोड़ा सा I think it will be a little unjust to the living beings.
लेकिन Madhopur के इस घर में आ, Lora के पहले लेडी आती है। लेडी एक ख़ास नस्ल की आ, जानवर है, तो आ, और उस उसकी ट्रेनिंग में एक ख़ास किताब का इस्तेमाल होता है, how to train your own dog. तो वो इशारा करता है एक पूरी संस्कृति की ओर, जहाँ पे आ, ऐसे पशुओं को आ, लोग शौक से घर में रखते थे, प्रेम भी उसमें ज़रूर मिला होता है। इसे आप कैसे देखते हैं एक, एक ख़ास संस्कृति के संदर्भ में?
नहीं, जब मैंने प्रेम की बात कही, आ, ये नहीं है, they are not mutually exclusive categories, है ना। वो शौक जो है और प्रेम म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है। शुरुआत शौक से हो सकती है, लेकिन वो शौक सस्टेन नहीं होगा बहुत दिनों तक अगर वास्तव में प्रेम नहीं है। जो प्रेम के जो आ, मूल तत्व हैं वो अगर उनमें उपस्थित नहीं हैं तो वो बहुत ज़्यादा दिन तक सस्टेनेबल नहीं होता है। तो लेडी का जो था शुरू हुआ जो शौक के तौर पे, वो भी प्रेम में कन्वर्ट हुआ और उसमें उपन्यास में बहुत अच्छी तरीके से बताया गया है कि क्या-क्या कमी रह गई उसके बाद के जीवन में और वो सब चीज़ें।
जी।
लेकिन शौक और प्रेम को म्यूचुअली एक्सक्लूसिव कैटेगरीज में नहीं रखा जाए। लेकिन मैंने कहा कि ये जो प्रेम वाली बात है उसको मैं अपने संदर्भ में ज़्यादा लोकेट करना चाहूँगा, और लेडी का जो संदर्भ था वो दूसरा था, वो तो बाबा का संदर्भ था। बट लेकिन मैंने जो कहा ना, मैंने मैं जो बात कह रहा था वो जीव को समझने की, उसके मनोविज्ञान को समझने की, वो मैं अपने परिप्रेक्ष्य में बता रहा हूँ।
आ, कहानी का जो आधा हिस्सा है वो Lora सुनाती है और बाकी का जो हिस्सा है वो दादी की डायरी से सामने आता है। दादी का डायरी बड़ा रोचक मुझे लगा कई कारणों से। कुछ प्रसंग हैं जो मैं चाहूँगा कि आप इस पर विस्तार से बताएं हमें। एक प्रसंग है जॉर्ज पंचम के रमनपुर स्टेट आने का, ज़रा उसके बारे में हमें बताएं।
ये देखिए, <clears throat> आप लोग सब कुछ जानते हैं कि जॉर्ज फिफ्थ जो हैं, जॉर्ज पंचम आए थे जब आ, ये कलकत्ता से दिल्ली दरबार शिफ्ट होना था, तो काफ़ी लंबा उनका प्रवास था आ, हिंदुस्तान में।
जी।
तो उस प्रवास के दौरान जहाज़ से वो कलकत्ता आए, फिर कलकत्ता से उनका पूरा काफिला कारवां चला और छोटे बड़े रियासतों में उनकी उनका सत्कार हुआ।
His whole purpose was to you know see his subjects, you know. तो <clears throat> सब्जेक्ट्स में राजा महाराजा भी थे और छोटे ज़मीन ज़मींदार तो नहीं, ज़मींदार से जो थोड़ा सा बड़ा एस्टेट वाला जो कैटेगरी है वो भी था, तो ज़मींदार का ही कैटेगरी, तो उसको भी विज़िट करना। फिर उसी में ये था कि कारवा पहुंचा आपका आपके Bihar में वाल्मीकि नगर के पास ठोरी, ठोरी जगह है जहाँ हाँ जहाँ टाइगर रिजर्व है, वहाँ पे कैंप लगा।
जी। जी। टाइगर रिजर्व जहाँ है। जी।
120 बाघ मारे गए थे। 120 tigers were killed in the royal hunt at that point of time. क्या उसका फार्मूला था मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन जो बड़े दरबार हैं वहाँ पे थोड़ा ज़्यादा समय दिया गया, जो छोटे हैं उनके यहाँ चाय वाय पी लिए। लेकिन वो सिलसिला उधर से पूरब से शुरू होकर के पश्चिम तक, और फिर दिल्ली दरबार तो आप सब समझते ही हैं।
But his arrival in the Ramanpur state marks our uneasy relationship with the colonial power. Uh, उनके लिए कहानी में वर्णन है कि तीन किलोमीटर जो है लाल कारपेट बिछाया गया है, जगह जगह पे कलश की व्यवस्था है।
तो पैदल थोड़ी गए थे वो, वो तो घुड़सवार, वो जो क्या कहते हैं रथ पे बैठ कर के गए होंगे ना, वो पैदल, वो पैदल नहीं गए थे, वो तो पूरा उनका जो कैवलकेट था वो गया था ना, पैदल तो गए नहीं थे।
जी। जी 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 जी
और उसमें तो चर्चा की है ना कि लाल कालीन बिछाई गई थी पूरे तीन या चार किलोमीटर जो भी था रेलवे स्टेशन से दरबार तक, तो वो पैदल वैदल नहीं गए थे।
जी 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 जी। उनके लौटने के बाद दादी जो करती हैं, ज़रा उसके बारे में हमें बताएँ।
वो तो देखिए, वो तो पहले की मान्यता थी ना, उसमें तो इसमें भी चर्चा की गई है।
जी जी
पहले तो आ, गोरों को, अंग्रेज़ों को एक दूसरी कैटेगरी में माना जाता था ना।
जी
अब आज के, आज की तारीख में जितना वाहवाही लूट लें लोग, लेकिन ये तो तय है कि उस समय गोरों को भी एक ऐसी निगाह से देखा जाता था जिसको कि आप बहुत ज़्यादा इज्जतदार नहीं कह सकते हैं।
जी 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 जी
लेकिन अब थे वो रूलर थे, उस तथ्य को तो आपको स्वीकारना था।
जी
लेकिन जो जिस चीज़ को आप नहीं स्वीकारते थे तो उसका रेजोल्यूशन ये होता था कि जब उनका पटाक्षेप हो जाए तो आप अपने आप को वो प्यूरिफाई कर लीजिए।
जी
तो in that process of purification वो गव्य जल और क्या क्या वो सब चीज़ें वो आती थी, जिसका मैंने वर्णन भी किया है उसमें।
जी जी जी।
तो यही था कि भाई अब जो जो लोग गोरा से हाथ मिलाया है वो लोग अपना जा कर के छुए ये वो करे, तो वो वो एक ऑर्थोडॉक्सी थी which was so very typical of feudal society.
सब नहा ले। जी ji जी जी
वो ऑर्थोडॉक्सी हमारे अपने ही सोसाइटी में किस तरीके से डिस्क्रिमिनेट करती थी ये आप जानते हैं।
जी
तो Those are parts of our history.
ji जी। एक और प्रसंग है डायरी में जो मुझे बहुत रोचक लगा, वो है दादी और बाबा की शादी का प्रसंग।
हम्म
और it reminded me of an episode from Apur Sansar, Satyajit Ray's film Apur Sansar, when Apur goes to attend a friend's sister's wedding but ends up getting married himself because uh, the groom, uh, it is found to the horror of the bride's family, is not of a stable mind.
hmm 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 हम्म
तो दादी की शादी में जो एक उथल-पुथल की संभावना बनती है, ज़रा उसके बारे में हमें बताएं। बड़ा रोचक प्रसंग है वो।
दादी की शादी में देखिए मूलतः क्या था कि अभी भी, अब तो शायद उतना नहीं होता होगा, लेकिन एक चीज़ आपने देखा होगा, गांव में क्या होता था कि जैसे आप गांव के थोड़े से अपेक्षाकृत तौर पे समृद्ध गांव, समृद्ध घर के हैं, तो एक जेलसी का एलिमेंट तो गांव में रहता था। तो एक प्रवृत्ति होती थी शादी कटवाने की, है ना। जैसे आपके घर में मतलब आपके बेटे की शादी के लिए लोग आए तो आप समृद्ध घराने के हैं, तो आपके आसपास के लोगों की ये प्रवृत्ति होती थी कि कट जाए किसी तरीके से। तो जो लोग शादी का प्रस्ताव लेकर के आते थे उनको थोड़ा अगल बगल ले जा कर के, अरे ये जानते हैं लड़का काना है या कुछ ये है, उस तरीके की चीज़ें होती थी।
जी।
तो ऐसा ही कुछ दादी की शादी में भी हुआ कि जब बारात पहुंच गई तो वो तो मैंने उसमें वर्णन किया है, काफ़ी विस्तार से वर्णन किया है।
जी, जी, जी।
<laughs> ये चल गया कि ना ना वो जो लड़की देख करके गए थे लोग वो लड़की नहीं है, ये तो कोई लूली लंगड़ी किसी को बिठा दिया है इन लोगों ने।
वो दूसरी है।
तो उसके बाद फिर खलबली मची और सब कुछ हुआ, वो तो मैंने उसमें वर्णन किया है।
जी।
और because all this came authentically you know from my mother in in her own diary, so I was very surf, uh, you know somewhat um, sure about what was being narrated.
right. Right. Right.
तो वो हुआ, उसके बाद फिर पिस्तौल निकला और फिर नेगोशिएशन हुआ। नेगोशिएशन क्या मतलब वो दादी के जो भाई थे उन्होंने फिर जा कर के खुद लड़के से बातचीत की, और वो लड़के का जो व्यक्तित्व था वो ऐसा था कि उनके सामने कोई और दूसरा आदमी बोल नहीं सकता था। अपने ज़माने के सबसे बड़े पहलवान थे, कौन मार खाने के लिए तैयार हो, है ना।
जी।
तो <laughs> उसके कारण फिर वो आ, मामला जा कर के शांत हुआ। जैसा मैंने बताया ये तो मिसचिफ होता था, mischief was a part of that whole process.
Right.
फिर then it was resolved in its normal course.
दादा बाबा जो थे वो बीएचयू में पढ़ते भी थे और पहलवानी भी करते थे।
हाँ, inter university champion, inter university champion हुआ करते थे।
right, right.
और
एक बड़ा विविड सा पोर्ट्रेयल इसमें फ्यूडल सोसाइटी का आपकी किताब में आता है। और जब हम ऐसे जो कन्वेंशनल पोर्ट्रेयल है Cinema में, लिटरेचर में, आ, मुझे उग्र की किताब याद आ रही है, सरकार तुम्हारी नज़-, नज़रों में।
हम्म।
आ, जो सोसाइटी है उसको बड़ा डिबॉश सा, बड़ा वायलेंट सा, अराजक सा दिखाया जाता है। थोड़ी बहुत छवि कहीं कहीं उसकी झलक आपकी किताब में भी दिखती है, लेकिन इसके इतर, आ, उस समाज का बड़ा ही मानवीय पक्ष जो है वो उभर के बड़ी खूबसूरती से इस किताब में आता है, खासकर दादी की डायरी में। ज़रा उसके बारे में हमें बताएं, उसकी जो पीड़ा है, उसकी जो त्रासदी है।
मैं एक चीज़ बताता हूँ, इसमें मेरा अपना व्यक्तिगत जो आ, मेरी जो व्यक्तिगत पृष्ठभूमि है उसकी भी भूमिका है।
जी।
व्यक्तिगत पृष्ठभूमि मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आप जैसा जानते हैं JNU में मैं पढ़ा हूँ, है ना।
जी।
तो अब मार्क्सिज्म और कम्युनिज्म और ये सब, इन सब से मेरा काफ़ी नज़दीकी साक्षात्कार हुआ। तो अब क्या है, मैंने ये देखा कि feudalism को लोग ऐसे मानते हैं जैसे कोई अछूत चीज़ हो, है ना। You know, in your attempt to um, uh, be critical of feudalism, you overlook some of the human humane elements of feudalism.
Right, right,
Those humane elements are so palpable, were so palpable in society.
right, right,
You know, humane elements meaning, for example, the, the element of loyalty.
right,
Loyalty you may consider like a very retrograde, retrograde uh, notion, but in, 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 in several circumstances, in several contexts, loyalty can be a very praiseworthy virtue, right?
right, right, right.
So, like that, you know, there were elements of uh, the feudal society which, which, which were very humane, which were humane by nature, by definition, you know, by outlook. तो वो था कि आप किसी चीज़ को ऐसे ही तिरोहित नहीं कर सकते, है ना। तिरोहित करने के लिए उसके, उसकी ज़मीन आपको बनानी पड़ेगी। और आ, सबसे बड़ी चीज़ है कि आ, रिश्तों की जो आ, गहराई थी वो उसका बड़ा बहुत अहम वो बहुत अहम मुद्दा था फ्यूडल सोसाइटी में। अब उसके अपने कई सारे संदर्भ हैं, कई सारे कई सारे पक्ष हो सकते हैं, लेकिन रिश्ते एक बहुत महत्वपूर्ण अंग हुआ करते थे फ्यूडल सोसाइटी के ताना बाना का। तो इसमें तो मैंने जिक्र किया ही है।
जी, जी,
अब जैसे देखिए, ये कोर्ट ऑफ वार्ड्स हो गया रमनपुर एस्टेट का, कोई वयस्क आदमी बचा नहीं तो कोर्ट ऑफ वार्ड्स हो गया।
जी, जी। था ही नहीं। जी,
तो कोर्ट ऑफ वार्ड्स जब उस ज़माने में होता था तो इसका मतलब ये होता था कि आ, उसका उसकी देख रेख जो है, उस स्टेट की देख रेख कोई ब्रिटिश, मतलब जो शासन का कोई आदमी उसके ऊपर लगा दिया जाता था, वो करता था।
जी, जी,
तो अब ये तो था कि जैसे दादी की माँ थी या दादी की दादी जो थी, उन लोगों को भरोसा करना होता था अपने लोगों पर कि हाँ हमारा स्टेट लूट नहीं ले जाएंगे, ये नहीं कर, मतलब हमारा जो शेयर है उसको हड़प नहीं लेंगे। तो ये सारी चीज़ें बरकरार थी, you know, रिश्तों की जो अहमियत थी वो बरकरार। हालांकि there were too many other aberrations also. It is not as if, you know, it was a very virtuous society. Feudal society was, I mean, far from being virtuous, but the fact is that it was not as if it was completely bereft of its own virtues.
Right.
That is the way to look at it, you know.
और its own fair share of tragedy.
Yeah, yeah.
In fact, uh, मैंने जो देखा, पलायन की भी ये कहानी है, और पलायन जो है Bihar से कलकत्ता और बाकी जगहों पे होता है, और एक रिवर्स पलायन भी इसमें होता है। There's this Muslim man who works in Calcutta and is summoned back to his village to his great delight and to the delight of his family because of the doctor sahab, जो अपने बाग बागीचा,
Hmm. Hmm, hmm, hmm. तो वो तो उस ज़माने का है, अर्ली फिफ्टीज़ का समय है।
जी, जो लॉयल्टी की आपने बात की, जी, जी,
हाँ, जब वो ज़हूर मियाँ आते हैं वापस अपने गांव आते हैं, तो वो तो एकदम टोटली ह्यूमन ह्यूमेन लेवल पे वो है कि वो ज़हूर मियाँ का एक इंडिविजुअल अपना पोर्ट्रेयल हमने बताया है कैसे।
जी, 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 जी,
तो वही वो जो मैं कह रहा था ना कि मानवीय पक्ष, फ्यूडल सोसाइटी का भी मानवीय पक्ष, हालांकि डॉक्टर साहब जो हैं वो उनको आप टिपिकली कैटेगराइज नहीं कर सकते थे एक फ्यूडल एक्टर के रूप में, बट हाँ सेल्फ मेड मैन, लेकिन फिर भी ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट तो फ्यूडल ही था।
बिल्कुल नहीं कर सकते, हाँ, सेल्फ मेड मैन नहीं था,
तो उसमें वो अगर जो मैंने कहा ना, वो लॉयल्टी की जो मैंने बात कही, वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है।
जी, जी,
और वही एक आधार था जिसपे कि ज़हूर की माँ ने भी कहा कि ज़हूर तुम चले आओ, अब यहीं पे रहो, और डॉक्टर साहब ने भी उसको कहा कि तुम आओ, हमारा ही काम धाम देखो।
आ जाओ,
तो वो those elements were there.
जी, जी। आपकी कहानी में एक पात्र है उमंग, मैं चाहूँगा उन पे थोड़ी बातचीत हो। अ, उमंग आर्मी में सर्व करते हैं और शहादत होती है उनकी। अभी पिछले दिनों एक वेब सीरीज़ काफ़ी पॉपुलर हुई है Panchayat, और उसके दो सेकंड सीज़न में एक प्रहलाद चाचा हैं, उनका भी बेटा है कश्मीर में पोस्टेड है और वो भी शहीद होता है।
हम्म।
और उसके बाद जो एक फादर का जो सॉलिट्यूड है, जो लोनलीनेस है, जो ट्रेजेडी है, वो बड़ा पॉइग्नेंटली उभर के आता है। और Panchayat की जो सेटिंग है वो बलिया है, आपकी खुद की कहानी गाज़ीपुर, अ, मुजफ्फरपुर के इर्द गिर्द है। तो ये जो पूरी, पूरा जो क्षेत्र है, जो भोजपुरी पट्टी है एक तरह से, उसके जो सामाजिक, अ, परिवेश में, सामाजिक यथार्थ में आर्मी की जो भूमिका है, ज़रा उसके बारे में हमें बताएं।
देखिए, आर्मी की भूमिका तो है ज़रूर, लेकिन जिस तरीके से आर्मी ने भूमिका निभाई पंजाब या राजस्थान के समाज के लिए, वो Bihar में वैसा हुआ नहीं, क्योंकि अब आप कल्पना कीजिए कितनी बड़ी जनसंख्या और सिर्फ एक Bihar रेजिमेंट है ना। तो है Bihar के सिपाही लोग सब जगह हैं, अभी भी हैं। Bihar रेजिमेंट बड़ा रेजिमेंट था, लेकिन Bihar के समाज के ताने बाने में फ़ौज उस तरीके से नहीं समा पाया जिस तरीके से बहुत सारे अन्य राज्यों के राज्यों की सोसाइटीज़ में सम, हिमाचल है, पंजाब है, राजस्थान है, हरियाणा है, ये तो मतलब उनके तो समाज के ताने बाने में फ़ौज जो है वो घुसा हुआ।
जैसे हिमाचल में।
लेकिन यहाँ जो आपने जैसे आप, आपने उमंग की बात की, तो ये तो उस कथानक का, मेरे उपन्यास के कथानक का एक मूल बिंदु है कि कैसे बाबा ने अपने अथक प्रयास से एक काम किया कि उस डेकेडेंट सोसाइटी में भी, उस ऐसे समाज में जो विकास के बदले किसी और दिशा में बढ़ रहा था, उसमें आसपास के हलचलों से हटाकर अपने बच्चों को एकमात्र काम, शिक्षा। और in a feudal society or in a, in a transitional society, in a poor society, it is recognized the world over the only way of immuring your children away from the ill effects of that society is to provide them with good education, to insulate them from the effects, the immediate effects of uh, you know, lumpenization, criminalization of society. You need to immure them out of that context and put them into good educational uh, uh, contexts and good educational institutions. So, army provided that at that point of time, you know, uh, a very, very good opening. And um, I, I know I have, I've, I have studied in a military school. I know that in its own time, a career in the army was a very, very sought after career and a very good career in terms of, you know, remuneration as well as the quality of life.
Right.
तो वो था, वो उस चीज़ को मैंने लाना चाहा उसमें।
जी जी। उमंग के जाने के बाद बाबा बड़े अकेले से पड़ जाते हैं, Lora भी अकेली पड़ जाती है। Is solitude the social cost for rural prosperity?
<laughs> That's a very, very nice, nice way of looking at it, you know. Um, yes, indeed it is. Uh, if you look at it more deeply, it is. It is in fact transitional societies, these are the costs that you, uh, these are the, these, this is the price that you pay for uh, prosperity. Transitional societies like ours, you know, like the society in Bihar, not, not, you see, I will give you a very simple example. <clears throat> I used to be in Pune at the Film Institute, and uh, <clears throat> a lot of my teachers, a lot of my professors and all, you know, they, they came from uh, different areas of in the country, but some of them were from Maharashtra also. Uh, I found that none of them had to face that trauma of their children going away to another city to work, because Pune itself was, uh, you know, a, a place where people used to come from other, other places to work. So, if uh, a child uh, studied engineering, then he could get an engineer's job in Telco, in Mercedes and God knows what all, you know, because Pune is a highly industrialized society. तो वो वहाँ पे एक दूसरा संदर्भ था, लेकिन ये संदर्भ जहाँ की आप पढ़ गए, ये इसके बारे में मैंने बहुत विस्तार से चर्चा की है कि why, how this is a cause for displacement, you know, विस्थापन के कारणों में ये मैंने बताया है। तो <clears throat> वो बात है कि आप ऐसे सोसाइटी में हैं जहाँ opportunities is not there, then you will have to face displacement.
इस किताब में कई पात्र हैं जो छोटे बड़े कई गैर ज़रूरी चीज़ों के ऐतिहासिक और सामाजिक महत्व की बात करते हैं। अरे इसको रख लो, आने वाले समय में लोग इसे देखेंगे तो समझेंगे। टीपू जो है उसके पास एक पुरानी ब्लैक एंड वाइट फ़ोटो है जिसको बड़े संजो के रखता है। क्या सोर्सेस थे आपके इस किताब को लिखने में? आर्काइव क्या यूज़ किया आपने?
My own mental archive, that is the primary one.
Right
But there were a lot of things which had been preserved, let's say in my own family by my mother and, uh, you know, primarily by the gentleman who passed on, you know.
right.
Uh, तो उस तरीके से, and then um, बहुत सारी चीज़ें तो किंवदंतियाँ हैं, लोगों से सुनी हुई कहानियाँ हैं, and then of course my own, I, I, I kind of maintain a journal which is a very infrequent kind, which has very infrequent entries. So all, all of that, all of that.
right. So should we say that uh, this is autobiographical? क्या टीपू आप ही हैं?
No, no, I object to my uh, novel being called autobiographical because it is, it goes far beyond the realm of an individual.
And I insist that it should it, it not be taken as an autobiographical no-, novel, because its span is, I mean, I would like to believe that its span is much larger, it covers a much larger social segment and a so, uh, uh, larger segment of reality. And you know, uh, in one of the seminars I was saying that my book, I can very proudly say each page of this book has history, has sociology and psychology, all three of them in, in its, uh, with, within its span, within its, you know, um, length and breadth.
मनोविज्ञान शब्द कई बार इस किताब में आता है। जी। आ,
बाबा ही मनोवैज्ञानिक, अरे वो तो बाबा हर बात में कहते थे हम पढ़े हैं ना, साइकोलॉजी पढ़े हैं, हम जानते हैं।
बाबा।
आप that, that was of course you know taking it to another you know ridiculous extreme, but whatever it is, but that is not relevant. What is relevant is that yes, the focus is on being able to look at things beyond what just appears, you know, beyond the appearances.
Right.
That is, that is the whole essence of the whole thing.
Right. कहानी में मैं देखता हूँ तीन generations की कहानी है। एक colonial मॉडर्निटी है, एक सामंत जो वर्ग है फ्यूडल सोसाइटी उसकी मान्यताएं हैं, और एक जो आज़ाद देश में उसकी मॉडर्निटी, फ्री इंडिया की मॉडर्निटी है या फ्रीडम स्ट्रगल से उपजी हुई मॉडर्निटी है। क्या जो तीन पीढ़ियाँ हैं कहानी की, क्या इन तीन मॉडर्निटीज़ को रिप्रेजेंट करती हैं या ओवरलैप्स हैं?
देखिए, overlap would be a right way of looking at it, because there is no one-to-one equivalence, you know. There is no one-to-one equivalence, but you are right. I mean, I, I am, I am very impressed by your looking at it in this way, but, uh, colonial modernity, yes, to some extent, to some extent.
Because Lora and Lady aren't common names of pets.
Uh, but if you, if you would, uh, care to recall, you know, uh, the word lady, the name lady comes from another state, Lady Love of Amola, the state of Amola in North Bengal.
Another state. Yes. Love, Amol.
तो वो था ना, अम, आप, आप टैगोर को पढ़िए तो टैगोर की कहानियों में, टैगोर के उपन्यास में गोरा एक उप-, ऐसा उपन्यास है जिसको मैंने बहुत गहराई से, बहुत विस्तार से पढ़ा है।
जी
गोरा पढ़िए या टैगोर की और भी कहानियाँ जो हैं, तो उसमें तो colonial मॉडर्निटी आती है। आप, अ, क्या कहते हैं, अ, जो सबसे प्रसिद्ध कहानी है टैगोर की, home coming, the first sentence is Phatik Chakravarti was the ring leader of the boys in his school. तो अब ये concept of ring leader वगैरह तो हमारे देहाती सोसाइटी में तो थी नहीं, तो it came obviously from another society.
जी
तो <clears throat> that Modernity was already, you know, uh, taking root in our society. Where and how it came from, that is the subject of another, uh, that, that would be another subject of research, but it was already taking root. So, um, you know, use of words, use of names which had a different resonance altogether, these were all indicators, these were all markers of modernity. And therefore, I am sure the, the, the estate of Amola, you know, they called their dog lady, you know.
The lady love.
So, to put themselves on a different pedestal, which meant closer to the British, closer to the English, not the same rank, not the same pedestal, but closer to them. So, वो था एक डिफ़ॉल्ट मॉडर्निटी आप इसको कह दें, that's another way of looking at it, but yes, it was there.
Finally एक सवाल और, Madhopur ka Ghar बड़ा है, ऊंचा है, समृद्ध है, क्या ये Madhopur में खड़े दूसरे घरों की भी कहानी है?
बिल्कुल, बिल्कुल, लेकिन वो एक दृष्टिकोण जो देखने का है, बड़ा है और ऊंचा है, वो, वो उतना नहीं, वो मध्यवर्गीय है, उच्च मध्यवर्गीय कह लीजिए, गांव का उच्च मध्यवर्गीय। तो गांव का जो उच्च मध्यवर्गीय है उसको अगर आप जनरल इकोनॉमिक कैटेगराइजेशन में देखेंगे तो कहीं it will come way down in the national categories, but yes, कहानी तो सबकी है। ये यही मेरा पूरा प्रयास है Madhapur ka Ghar में, ये बताने के लिए कि आफ्टर अ सर्टन ट्रांजिशन आज हम किस दौर से गुजर रहे हैं। वो दौर जहाँ घर में ताले लगे हैं, घरों में ताले लगे। In fact the trigger was that, you know, from where I started Madhopur, वो जो ताले लगे हुए थे, वो कितना बड़ा उसमें वो रहस्य छुपा हुआ है, और वहाँ से एक पूरी दुनिया खुलती है। उसी दुनिया को देखने की कोशिश है, उसी का प्रयास है Madhopur.
Tripurari जी, आज आप हमसे जुड़े और इस शानदार किताब पर इतनी गहराई से बात की, Bihar के सामाजिक यथार्थ को हमें समझाया, आपका बहुत बहुत आभार।
थैंक यू, बहुत आनंद आया आपसे बात करके गौतम।
Thank you viewers, I'm sure you've loved today's episode. We'll meet you next week with a new book, with a new author. Till then, keep watching Sansad TV. I am Gautam Choubey. Namaste.
To watch more programs of Sansad TV, subscribe to our YouTube channel and don't forget to like and share them.